सत्संग। एक शांडिल्य ऋषि हुए हैं प्राचीन काल के। उनका संवाद, उनका उल्लेख उपनिषदों में आया है और वहीं से उनके चार सूत्र शाण्डिल्य विद्या के नाम से, शाण्डिल्य विद्या के नाम से लंबे काल से बड़े प्रचलित और बहुत सराहे जाते हैं। उनके उस ज्ञान का वर्णन अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग स्वरूप में प्राप्त होता है। उनका एक सूत्र है जो ये कहता है कि मनुष्य को, बात ध्यान से जुड़ रही है, मनुष्य को उस सत्ता का ध्यान करना चाहिए शांत मानस के साथ, शांत चित्त होकर। कौन सी सत्ता? जहां से सब उत्पन्न और जहां सब विलय हो जाएगा। वो सत्ता जिसमें ये सारी सृष्टि सांस ले रही है, ये सारी सृष्टि जिसमें स्थित है, उसका ध्यान करना चाहिए। बाकी विस्तार है, हम उसको क्या मानते हैं, प्रकाश, गायत्री का सविता इत्यादि। चूंकि इसके बाद श्लोक का दूसरा भाव है, चूंकि संकल्पित जीव जो संकल्प के साथ एक जीवन में सोचता रहता है, सोचता रहता है, सोचता रहता है, वो निश्चित रूप से अपने मन के संकल्प के अनुरूप अगले जन्म में वही हो जाता है। निश्चित रूप से ये शाण्डिल्य विद्या का सूत्र है, निश्चित रूप से जो एक जीवन का सतत संकल्प, माने जो आप सोचते हो बार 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 बार, अगले जन्म में आप पूर्णतः अपने पिछले जन्म के संकल्प के अनुरूप, मन के अनुरूप हो जाते हो।
ये सतर्कता का भाव किसके लिए? साधक के लिए। अपने मन की अवस्था को जो बार बार सामने आती है, जो भाव हम अपने भीतर अपने आप को देते हैं बार बार, मैं ये हो जाऊँ, मैं हो जाता ऐसा, हो जाती ऐसी तो कितना अच्छा होता। उस पर बड़ा सतर्क रहना चाहिए। इसलिए मान लो आप कुछ बहुत छोटा सोच रहे हो, वो आपका संकल्प बन गया। और ब्रह्म ऋषि का सूत्र अकाट्य है, वही संकल्प आपका आने वाला जीवन होगा। कर्म बंधन तो रहेंगे, पर उस अवस्था में जाकर के आपको उसका भुगतान करना होगा। पर आप हो वही जाओगे जो आप सोचते चले जा रहे हो कि मैं ये हो जाता, मैं ये हो जाती, मैं ये हो जाऊँ। इसलिए बहुत सतर्कता है। और केवल संकल्प ही नहीं, आपके लिए विशेष है ये बात, क्योंकि आप शांत चित्त होकर ध्यान करते हो। जो शांत चित्त होकर ध्यान नहीं करता, वो केवल सोचता है, तो संभव है वो हो, संभव है नहीं हो। पर जो शांत चित्त होकर के ध्यान भी करता है, उसके संकल्प की गहराइयाँ बहुत बड़ी होती हैं, उसके संकल्प बहुत गहरे होते हैं। इसलिए उसे विशेष सतर्कता अपने साथ बरतनी चाहिए, अपने मन में चलते हुए अपने प्रति भाव, इन पर बहुत सतर्क रहना है। साधक के जीवन की सजगता सामान्य व्यक्ति के जीवन की सजगता से थोड़ी भिन्न रहती है। साधक की पहुँच अपने सजगता के गहरे स्तरों को होती है। साधक में वो क्षमताएँ धीरे-धीरे आती हैं, वो अपने भीतर के सूक्ष्म शरीर को अनेक स्तरों पर प्रभावित करता है, अपने पंचकोशों को बहुत बड़े स्तर पर प्रभावित करता है। वो पंचकोश जो यहाँ से शरीर छोड़ के अगले माँ की कोख में जाएँगे।
सामान्य व्यक्ति भी प्रभावित करता पर उतने स्तरों पर नहीं कर सकता। साधक करता है, ध्यान का साधक करता है, क्योंकि वो अपने आप को शांति की गहराई में ले जाता है, स्थिरता की गहराई में ले जाता है, सजगता में केंद्रीभूत हो जाता है। ऐसी अवस्था को प्राप्त साधक अपने भीतर जो भी भाव करेगा लगातार, जो भी भाव करेगी लगातार, वो सीधी घड़ाई है जो उसके सूक्ष्म शरीर में भी हो रही है, क्योंकि उसको अपने गहरे अस्तित्व में हस्तक्षेप करने का अवसर मिल जाता है, जो सामान्य व्यक्ति को उतने स्तर तक, उतने स्तर तक प्राप्त नहीं होता। जैसे सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर किसी भी अपने प्रोग्राम जिसका वो प्रोग्रामर है उसकी संरचना तक जा सकता है। सामान्य व्यक्ति तो उपलब्ध एप्लीकेशन में बाहरी तौर पर थोड़ा बहुत जो उपलब्ध है उसका परिवर्तन करता है, बस। <clears throat> साधक अपना प्रोग्रामर बन जाता है, अपने अस्तित्व का प्रोग्रामर, और अपने सूक्ष्म अस्तित्व में जाकर के अपने भीतर बहुत बड़े स्तरों की परिवर्तन करने में सक्षम होता है। ये बात, ये भाव एक ध्यान के साधक को विशेष रूप से सदैव स्मरण रखने चाहिए। शाण्डिल्य विद्या का यह सूत्र बड़ा महत्वपूर्ण सूत्र है। बीच-बीच में हम शाण्डिल्य विद्या के अन्य सूत्र भी, अन्य सूत्र भी लेते रहेंगे, पर आज के लिए इतना ही। ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है, ओम ही सत्य है।